Welcome to V classes guys. दोस्तों आज क्लास में देखने वाले हैं चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल स्पर्धा झारखंड में स्वर्ण पदक विजेताओं के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। और मैं आपको बता दूं कि जैसे ही किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो ये टॉपिक जो है दोस्तों इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों कि हमारे चैनल पे जो स्टडी की क्या की जाती है, कौन से कौन से सब्जेक्ट की यहाँ पे तैयारी की जाती है दोस्तों। तो जनरल नॉलेज हम लोग देखते हैं, जनरल साइंस देखते हैं, Jharkhand gk देखते हैं, मैथमेटिक्स देखते हैं, करंट अफेयर्स के सेशंस चलते हैं, जैसा कि आपको पता है। बात करते हैं पेपर वन जो है दोस्तों हिंदी एंड इंग्लिश की जो है दोस्तों क्लासेस चल रही हैं। तो अभी जो है दोस्तों अभी स्टार्ट हुई है इस रिलेटेड पेपर वन की जो है क्लासेस स्टार्ट हुई है, तो आप मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रख सकते हैं। पेपर टू जो है दोस्तों खोरठा स्टार्ट हो चुकी है, तो खोरठा लैंग्वेज जिनका है दोस्तों वो मेरे साथ जुड़ सकते हैं। बात करते हैं यहाँ दोस्तों प्रैक्टिस सेशन जो है दोस्तों बहुत अच्छी तरीके से चलाई जाती है, टॉपिक वाइज सारे सिलेबस को जो है दोस्तों कवर की जाती है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों कि स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करने से पहले हम लोग थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल के बारे में, ठीक है, झारखंड में जो आयोजित हुई हुई थी। तो यहाँ पे देख सकते हो कि झारखंड राज्य ने दोस्तों तैंतीस स्वर्ण पदक जीते थे और छब्बीस रजत और सैंतीस कांस्य पदक जीते हुए थे। टोटल दोस्तों छियानवे पदक जो है वो जीते थे झारखंड ने, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं दोस्तों कि झारखंड ने कितने टोटल स्वर्ण पदक जीते हुए थे, हासिल किए हुए थे, और रजत के बारे में पूछ सकते हैं और कांस्य के बारे में पूछ सकते हैं। तो तीनों आपको ध्यान में रखना है, और टोटल पदक के बारे में भी पूछ सकते हैं, टोटल मेडल्स कितने हासिल किए हुए थे झारखंड, ठीक है। बात करते हैं कि इसका आयोजन वर्ष 2011 में रांची में किया गया था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए इसका शुभंकर जो था दोस्तों छुआ था, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चंस बने हैं और बनते हैं, जो एक शिशु हिरन था दोस्तों, ठीक है। देखिए झारखंड ने इस राष्ट्रीय खेलों में तैंतीस स्वर्ण अर्जित किए थे, ये पता है। बात करते हैं कि झारखंड ने पदक तालिका में पहला स्थान प्राप्त किया हुआ था, ठीक है। और देखिए टोटल जो है दोस्तों इसमें छः से सात स्टेट जो है वो पार्टिसिपेट करी थी, जो जमशेदपुर में भी आयोजित हुई थी दोस्तों, और शायद बोकारो में भी आयोजित हुई थी। तो देख देख लेना, मेन जो है दोस्तों रांची में आयोजित की गई थी। तो <clears throat> यहाँ जो है आप देख सकते हो कि सात छः से सात स्टेट जो है वो इसमें पार्टिसिपेट किया हुआ था, जिसमें पहला स्थान जो दोस्तों झारखंड को मिला था। देखिए इसका उद्घाटन की बात करें तो झारखंड की राजधानी रांची के बिरसा मुंडा एथलेटिक्स स्टेडियम में झारखंड के तत्कालिक राज्यपाल M O F M O M O H Farooq ने किया था, ठीक है। तो उस समय जो हमारे गवर्नर थे दोस्तों, राज्यपाल थे, वो एम ओ एच फारूक थे, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। तो चलिए हम लोग दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि तो बात करते हैं दोस्तों कि चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल में झारखंड के जो स्वर्ण पदक विजेता हैं दोस्तों उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, कौन कौन से रहने वाले हैं। और यहाँ पे दोस्तों कि खेल है, स्पर्धा है और टीम खिलाड़ी है, ठीक है। तो इन सबको देखते हैं। देखिए बात करते हैं कि आर्चरी जो है सबसे पहला जो दोस्तों आर्चरी खेल था, इसमें कि रिकवर टीम से दोस्तों पुरुष की जो टीम थी वो इसमें दोस्तों टीम जो था संपूर्ण टीम थी। और खिलाड़ी की बात करें तो जयंत तालुकदार, अकानू दास, ठीक है, मंगल चांपिया, पवन खलको। तो ये दोस्तों यहाँ से जो क्वेश्चंस हैं बन सकते हैं, ठीक है। तो आपको केयरफुली सेशंस को ऑब्जर्व करना है, ठीक है। बात करते हैं सेकंड दोस्तों आर्चरी थी, रिकवर टीम में महिला की टीम थी जो संपूर्ण टीम में देखा जाए तो दीपिका कुमारी थी, लक्ष्मी मांझी, रिमिल बिरुली, सीमा वर्मा, ठीक है।
ये सारे के सारे थे दोस्तों टीम के खिलाड़ी। बात करते हैं दोस्तों आर्चरी में फिर देख लेते हैं, कंपाउंड टीम थी दोस्तों, इसमें आ, महिला पुरुष को देख लेते हैं संपूर्ण टीम के साथ झानू हांसदा, भाग्यवादी नमिता कुमारी, ठीक है, भाग्यवादी और नमिता कुमारी, मजूदा सोए, ठीक है, ये सारे के सारे टीम में खिलाड़ी रहने वाले थे, ठीक है। ये आर्चरी के होगी दोस्तों। अब बात कर लेते हैं एथलेटिक्स में। एथलेटिक्स में कुछ थे जो 20 किलोमीटर पैदल चाल के साथ पुरुष की जो टीम थी दोस्तों, अब पुरुष में दोस्तों गोल्ड मेडल जो जीते हुए वो गुरमीत सिंह जीते हुए हैं। एथलेटिक्स में बात करें दोस्तों और तो 20 किलोमीटर पैदल चाल में दोस्तों महिला की बात करें तो एल दपमाला देवी, ठीक है, आपको याद रखना है। अब एथलेटिक्स की बात करें ऊंची कूद हाई जंप के लिए बात करें दोस्तों तो पुरुष में, पुरुष स्पर्धा में दोस्तों हरिशंकर राय थे, ठीक है। जिम्नास्टिक की बात करें दोस्तों काप मामेल आ, काप पामेल हॉर्स जो पुरुष पुरुष स्पर्धा थी दोस्तों वो पार्थो मंडल ने स्वर्ण पदक जीते हुए थे। देखिए बॉक्सिंग की बात करें तो बैंटन 56 ग्राम पुरुष इसमें है दोस्तों कि वी मिशेल लकड़ा ने स्वर्ण पदक जीता हुआ था। बात करें बॉक्सिंग की दोस्तों तो बैंटम 56 ग्राम किलोग्राम में महिला की बात करें दोस्तों तो सुषमा कुमारी यादव ने इसको अर्जित किया हुआ था गोल्ड मेडल, ठीक है। बात करते हैं बॉक्सिंग की दोस्तों तो लाइट वेट 64 किलोग्राम महिला की बात करें तो अरुणा मिश्रा थी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बात करते हैं बॉक्सिंग की तो लाइट वेट 69 किलोग्राम महिला में दोस्तों नीतू चहल। तो ये जो आप देख रहे हो दोस्तों ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आप ज़रूर ऑब्जर्व करो दोस्तों, अच्छे तरीके से सेशंस को देखो, देखो एक से दो क्वेश्चंस यहाँ से ज़रूर बनेंगे, मैं आपसे ये वादा करता हूँ, ठीक है। चलिए बात करते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन की दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों बॉक्सिंग से देख लेते हैं हैवी वेट 81 किलोग्राम महिला, ठीक है, लक्ष्मी पाड़िया थी, ठीक है। बात करते हैं बॉक्सिंग की ही देख लेते हैं तो हैवी वेट 91 किलोग्राम पुरुष में बात करें तो प्रवीण कुमार थे। बॉक्सिंग की ही बात करें तो सुपर हैवी वेट महिला की बात करें तो स्वप्ना प्रिया नामेनानी थे, ठीक है। जूडो की बात करें दोस्तों तो 48 किलोग्राम महिला की बात करें तो बेम बेम, ठीक है, तो ये स्वर्ण पदक इन्होंने जीता हुआ था जूडो में। और बात कर लेते हैं 78 किलोग्राम महिला में दोस्तों आरती कुमारी थी, ठीक है। और डाइविंग की बात करें दोस्तों डाइविंग, ठीक है, तो डाइविंग की बात करें दोस्तों तो थ्री मीटर स्प्रिंग स्प्रिंग बोर्ड, इसमें दोस्तों ये स्पर्धा थी, स्पर्धा है और ये जो है दोस्तों हेमजीत मिताई ने गोल्ड मेडल जीता हुआ था, ठीक है। क्न्यो क्याइंग, ठीक ठीक है, तो ये जो है दोस्तों ये खेल था। और स्पर्धा की बात करें तो हंड्रेड थाउजेंड मीटर डबल्स पुरुष में दोस्तों संपूर्ण टीम में जो दोस्तों अजीत कुमार शाह और राजू रावत ने गोल्ड मेडल जीते थे। लॉन बॉल की बात करें तो सिंगल्स पुरुष में दोस्तों ये सुनील बहादुर थे। और लॉन बॉल की बात करें तो ट्रिपल पुरुष में दोस्तों ट्रिपल पुरुष में बात करें तो ये संपूर्ण टीम थी जिसमें कि सुनील बहादुर, चंदन कुमार, दिनेश कुमार शामिल थे, जिन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया हुआ है, ठीक है। लॉन बॉल की बात करें दोस्तों तो ये था दोस्तों फोर पुरुष में दोस्तों फोर ये स्पर्धा है। पुरुष में संपूर्ण टीम की बात करें तो चंदन कुमार, दिनेश कुमार, कृष्णा कुमार, राजीव कुमार, ठीक है।
लॉन बॉल की ही बात कर ले तो डबल्स में दोस्तों, डबल्स में महिला की बात कर ले तो संपूर्ण टीम के साथ फरजाना खान और आरजू रानी, ये दोनों थी दोस्तों जो स्वर्ण पदक हासिल किया हुआ था, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सारे के सारे जो हैं वो इंपॉर्टेंट रहने वाले थे। और मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि आप ये श्योर शॉर्ट हो जाए दोस्तों, श्योर शॉर्ट हो जाए दोस्तों कि आपके एग्जाम्स में जो है यहाँ से क्वेश्चंस बनने वाले हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ सेशंस जो है दोस्तों शॉर्ट रहने वाला था, सेशन जो है वो शॉर्ट रहने वाला ज़रूर था, पर एक या दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों टॉपिक वाइज जो है दोस्तों हमने सेशंस को कंप्लीट करी। तो यहाँ पे दोस्तों टॉपिक वाइज जो है सिलेबस को कवर की जाती है, बहुत बहुत सारे टॉपिक्स को हमने कवर की है, तो आपने देखा नहीं है तो हमारी वीडियोस के प्लेलिस्ट में आप जाकर विजिट जरूर करना, अपनी तैयारी को बेहतरीन और बना सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों ज़बरदस्त तरीके से सेशंस भी चल रहे हैं, प्रैक्टिस सेशंस भी चल रहे हैं, ठीक है। तो आपके जो है दोस्तों जैसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो ना, तो आपके लिए ये जो है सेशंस और चैनल आपके लिए दोस्तों यूज़फुल रहने वाले हैं, ठीक है। तो डजेंट मैटर दोस्तों, जैसे किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो ये टॉपिक्स और ये जो सेशंस था आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो इंडिया के किसी भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो ये सेशन दोस्तों आपके लिए भी यूज़फुल रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके से, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।